हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class seventh science chapter ten respiration in organism. Previous videos में हमने रेस्पिरेशन के बारे में जाना, उसके बारे में रेस्पिरेशन की मेथड की ब्रीथिंग किस तरह से होती है। Then हमने लंग्स के स्ट्रक्चर को देखा था कि लंग्स का स्ट्रक्चर कैसे होता है और हम डिस्कस कर रहे थे डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में रेस्पिरेशन किस तरह से होता है। तो लास्ट वीडियो में हमने इंसेक्ट के बारे में देखा था कि इंसेक्ट में रेस्पिरेशन के लिए आ, किस तरह से रेस्पिरेशन होता है या कौन से ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें। साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अब जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं नेक्स्ट तरह का ऑर्गेनिज्म जो कि है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म में किस तरह से होता है तो recall from chapter nine of class six that earthworm breathe through their skin. Earthworm आपने क्लास सिक्स में भी पढ़ा होगा और नहीं तो अभी ध्यान रखिएगा कि अर्थवॉर्म जो है वो अपनी स्किन के थ्रू ब्रीथ करता है। मॉइस्ट होना ज़रूरी है और उसकी स्किन के थ्रू जो है वो ब्रीथिंग होती है। The skin of an earthworm feel moist and slimy on touching. आपने यदि अर्थवॉर्म को कभी टच करते देखा हो तो अर्थवॉर्म जो है एकदम चिकना सा ऐसा चिपचिपा सा लगता है ना, तो वो मॉइस्ट एंड स्लाइमी होता है। Gases can easily pass through them और उसमें से उस मॉइस्ट स्किन में से गैसेस आसानी से पास हो जाती हैं। Through frogs have a pair of lungs like human being. They can also breathe through their skin which is moist and slippery. अब देखो अगर हम फ्रॉग के बारे में बात करें तो उसमें लंग्स भी होते हैं जैसे ह्यूमन बीइंग में है, और उसके अलावा वो भी अपनी स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करता है जो कि मॉइस्ट एंड स्लिपरी होती है। अब हम नेक्स्ट उसमें आ रहे हैं ब्रीथिंग अंडर वाटर। जो पानी के अंदर रहने वाले एनिमल्स हैं वो किस तरह से ब्रीथ करते हैं। Can we breathe and survive in water? क्या हम पानी में रह सकते हैं और ब्रीथ कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। There are many organism which live in water, how they be breathe under water? तो फिर जो ऑर्गेनिज्म पानी के अंदर रहते हैं वो किस तरह से ब्रीथ करते हैं? You have studied in class six that gills in fish help them to use oxygen dissolve in water. अब वही आपने क्लास सिक्स में पढ़ा था कि जो फिश होती है उसमें क्या होते हैं, गिल्स होते हैं, और वो गिल्स के थ्रू क्या करती है, जो वाटर में डिजोल्व ऑक्सीजन रहती है उसका यूज़ करके ऑक्सीजन ले लेती है और रेस्पिरेशन करती है। ये देखिए ये प्रेजेंट है, ये गिल्स दिख रहे हैं ना, गिल्स, इसके अंदर जो है वाटर एब्जॉर्ब हो जाती है oxygen. Gills are projection of skin, ये स्किन का इस तरह से उभार जैसा ऐसा ऐसा निकला हुआ रहता है। You may wonder how gills help in breathing. Gills are well supplied with blood vessels for gaseous of exchange.
एक्सचेंज ऑफ गैसेस। अगर हम देखें गिल्स को तो एकदम ऐसी फाइन छोटी छोटी कैपिलरीज होती हैं, बिल्कुल ऐसी कटिंग होती है गिल्स, ऐसे ऐसे बारीक बारीक, और इनमें जो होती हैं ब्लड कैपिलरीज होती हैं, और ये ब्लड कैपिलरीज जो होती हैं ये गैसियस एक्सचेंज कर लेती हैं, मतलब ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर लेती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वापस वाटर में डिजोल्व कर देती हैं। अब हम आए, do plants also respire? क्या प्लांट भी रेस्पिरेशन करते हैं? Like other living organism plant also respire for their survival as you learn in class six. आपको क्लास सिक्स तो बहुत ध्यान से पढ़नी थी, सब कुछ जो सेवन्थ में पढ़ रहे हैं वो सिक्स्थ में पढ़ा हुआ आ रहा है, है ना। तो अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा कि जिस तरह से प्लांट फूड के बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू, इसी तरह रेस्पिरेशन भी होता है प्लांट्स में, क्योंकि प्लांट्स क्या है, एक लिविंग थिंग्स है और लिविंग में रेस्पिरेशन, डाइजेशन ये सारी प्रोसेस होती ही होती हैं। They also take in oxygen from air and give out carbon dioxide. ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। In the cells oxygen is used to break down glucose into carbon dioxide and water as in other organism. अब सेल के अंदर क्या होता है, ये ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज को किस में कन्वर्ट करती है, कार्बन डाइऑक्साइड में, है ना। और जैसे और वाटर में जैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म में होता है वैसे ही होता है, है ना। बट फ़र्क क्या होता है कि प्लांट जो है इस कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ अगेन कर लेते हैं। In plants each part can independently take in oxygen from the air and give out carbon dioxide. Plants में हर पार्ट अलग-अलग अपनी ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है। रेस्पिरेशन पूरे पार्ट्स में होती है। जहाँ हमने देखा था फूड का फॉर्मेशन सिर्फ लीव्स में ही होता है क्योंकि क्लोरोफिल में ही प्रेजेंट होता है, जबकि रेस्पिरेशन हर पार्ट में होता है। You have already learned in chapter 1 that the leaves of the plant have tiny pores called the stomata for exchange of gases of ex, uh, stomata for exchange of oxygen and carbon dioxide. आपको याद हो तो हमने चैप्टर 1 में जो था स्ट्रक्चर पढ़ा था प्लांट की लीव्स का, जिसमें हमने क्या देखा था, स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं जो स्मॉल पोर्स होते हैं, मेनली लोअर सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, और इनका मेन फंक्शन क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, है ना। एक्सचेंज करना गैसेस को, जितने भी गैसेस रहती हैं उनको एक्सचेंज करने का काम जो है ये करते हैं। Like all other living cells of the plants the root cell also need oxygen to generate energy. जिस तरह से दूसरी लिविंग सेल को ज़रूरत होती है उसी तरह रूट्स भी जो है वो गैसेस एक्सचेंज करती है प्लांट्स में। Roots take up air from the air space present between the soil particles. Roots क्या करती हैं, एयर लेती हैं, है ना, जो उसमें एयर स्पेस बीच बीच में सॉइल में प्रेजेंट रहती है उसके अंदर रूट जो रहती हैं उनसे एयर जो है एब्जॉर्ब कर लेती है। देखिए सॉइल पार्टिकल्स के बीच में ये एयर स्पेस है, यहाँ से रूट जो है वो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर लेगी।
Can you guess what would happen if a potted plant is over water? इसीलिए यदि पौधों में ज़्यादा पानी दे दिया जाए तो क्या होता है, इन एयर स्पेसेस में वाटर फील हो जाता है और यदि वाटर फील हो गया तो फिर वो ऑक्सीजन नहीं ले पाते हैं और प्लांट जो है वो डेड हो जाता है, है ना। इसलिए बोलते हैं प्लांट को ज़्यादा पानी नहीं देना चाहिए। In this chapter you learn that respiration is a vital biological process. इस पूरे चैप्टर में हमने रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ा कि रेस्पिरेशन जो है एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होती है जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, चाहे फिर वो बहुत ही स्मॉल ऑर्गेनिज्म हो या बिग ऑर्गेनिज्म हो, रेस्पिरेशन सभी ऑर्गेनिज्म में होता ही होता है। All living organism need to respire to get the energy needed for their survival. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनमें उनको एनर्जी के लिए, सर्वाइव करने के लिए रेस्पिरेशन कंपलसरी होता है, है ना। तो किस तरह से अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में रेस्पिरेशन होता है वो हमने इस चैप्टर में मेनली देखा था। अब आप इस चैप्टर को एक बार अच्छे से रीड करिएगा, कोई भी डाउट कोई भी प्रॉब्लम होने पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.